यह फिल्म इतना गरम हो रही है जब इसके प्रोमोज आएंगे जब ट्रेलर आएगा यह एक ट्रू ब्लू एंटेनर होगी एंग इत पे जिस तरह की फिल्म में आनी चाहिए जिस तरह के एंटेन्मेंट ओडियंस को प्रवाइड करना चाहिए यह सल्मान खान अब अच्छे स समच चुके है और आएम टेलिंग यू राइट नाओ आज से अर्मोस्स साथ आट महीने पहले के बावीस में दो हजार बीस को जब रादे यां मोस्ट वॉंटेड भाई आपके सामने आएगी नजदी की सिनेमा घरों में इस विल बी सल्मान खान सेंचुरी लिटरी बोल र सल्मान खान is gearing up for the biggest battle of his life जो कि इर 2020 पर आने वाला है कोई भी ऐसे कदम नहीं उठाये जा रहे हैं जो के फिल्म के हित में ना हो सारे के साही कास्टिंग इस कदर हो रही है सब नहीं नहीं लोग ऐसे दमदार लोग जो आक्शुली फिल्म में होना डिजर्फ करते हैं देने वाला हूं पहला गाना शूट हुआ था सीटी मार इसके बारे में आप सभी लोगों को बता चुका हूं दिशा पाटनी महभू स्टूडियो में लेकिन अगर मैं आप से कहूं कि इस फिल्म में दिशा पाटनी के अलावा आपको जैकलीन फॉनांडिस भी देखने मिल सेकेंड सॉंग येस मेरा भाई लेकिन वो तो सिर्फ और सिर्फ रिहर्सल्स थी शूटिंग रादिया मोस्ट वॉन्टिट भाई के जो दूसरा गाना है उसमें बहुत सारे फॉरें डांसर्स का फिर से यूज किया जाएगा इस गोड़ीन आउट आउट मास पैपी आइट स्मक्स फ्रॉम टुमॉरो और गाइज येस गाने में सल्मान खान एंड जैकलीन फरनेंडिस की इन दोनों की कैमेस्ट्री फिर से देखने मिलेगी तो स्टेप्स है कुरियोग्रफी इस गाने की वह फार है बहुत बड़ा भाविया सेट लगाया गया है वहां पर अन गाइ सब्सक्राइब इस गारे में आने वाले हफते में उसकी शूटिंग खतम हो जाएगी तब इसक्राइब लेकिन फिलहाल इस चैकलीन अगें विद भाहिजान इन दे सेकेंड सौंग और अफ रादे यह मोस्ट वाइड वाई आइटम सौंग होगा मास नमबर होगा यह दो सो इससे स्टे कूल मान